नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए परंपरागत तरीके से मिट्टी की हांडी में दाल बनाने का तरीका बता रही हूँ। ये दाल बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनती है। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा आपको दाल कैसी लगी। इसे आप दाल रोटी चावल के संग सर्व कर सकते हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए, इन्हें पीस लेते हैं। यहाँ मैंने कच्ची हल्दी ली है, अदरक लिया है, हरी मिर्च लिए है। आप अपने टेस्ट के अनुसार से डाल सकते हैं। इन सबको मैंने मिक्सी जार में बारीक बारीक काट के डाल लिया है और इनका मैं पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक मिट्टी की हांडी ली है। मिट्टी की हांडी आप देख रहे होंगे इस तरह की होनी चाहिए जिसमें कि हम कुछ पका सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप कोई भी हांडी लें और बना लें। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप दाल ली थी। दाल को मैंने अच्छी तरह से धोकर मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और भिगोने के बाद मैंने इसका पानी निकाल लिया है और आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से भीग चुकी है। दाल भीगने के बाद अच्छे से फूल जाती है। दाल बनाने का यही तरीका होता है, जब भी आप दाल बनाएं इसे भिगो के बनाएं। सबसे पहले मैंने ये दाल इस हांडी में डाल देती हूँ। साथ में मैंने यहाँ मसाले जो पीस के रखे थे इसे भी डाल देती हूँ। अब मैं इसमें एक कटोरी दाल में चार कटोरी पानी डालेंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे। अब मैं इसे गैस पे रख देती हूँ और इसे ढककर पाँच मिनट के लिए एक उबाल आने तक इसे हमें पकाना है। पाँच मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें नमक डाल देती हूँ टेस्ट के अनुसार और गैस को हमें मीडियम से लो पे कर लेना है। बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है क्योंकि दाल निकल के गिर सकती है। इसे हमें पूरा ढक के नहीं पकाएंगे, थोड़ा सा हम आधा इसको खोल के रखेंगे। दोस्तों यकीन कीजिए, मिट्टी की हांडी की दाल जब बनती है, जब इसको हम खाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं, यहाँ हमारी दाल अस्सी परसेंट पककर तैयार हो चुकी है। इधर हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। गैस पे कढ़ाई रखी है, कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच देसी घी का लिया है। एक चम्मच यहाँ पे मैं लाल मिर्च पाउडर डालूंगी। एक चम्मच यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया है और चौथाई टीस्पून यहाँ पे मैंने गरम मसाला डाला है। एक सेकंड के लिए इन मसालों को हमें भुनना है। अब मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए थे, इनका पेस्ट बना लिया था। अब टमाटर को भी डाल देती हूँ। मसालों को हमें इतना पकाना है जब तक ये तेल छोड़ने लगे। यहाँ मैं लहसुन प्याज का बिल्कुल भी यूज नहीं कर रही हूँ, आज मैंने बिना लहसुन के ही बनाया है। अब यहाँ पे हमारा मसाला भुन के तैयार हो चुका है। इधर हमारी दाल भी पक चुकी है। अब जो हमने मसाला तैयार करा था इस हांडी में हम डाल देते हैं और मैं यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और यहाँ मैंने गैस को बंद कर दिया है।
अब यहाँ पे मैं तड़के की तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ मैंने एक पैन लिया है, एक चम्मच देसी घी डालेंगे। अब इसमें मैं दो पिंच हींग डाल देती हूँ। साथ में ही मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच जीरा लिया है। अच्छे से तड़कने तक इसे भुनना है। आप चाहें तो इसमें अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब मैं इसे दाल में इस तड़के को लगा देती हूँ और दो मिनट तक ढक के रख देती हूँ। दो मिनट हो चुके हैं। बहुत ही बढ़िया दाल बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे रोटी चावल के संग खा सकते हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक करना ना भूलिएगा। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।